बाबा प्रणाम। वैज्ञानिक हर वक्त उसकी सृष्टि के भीतर इन्वेंशन किए हुए हैं लगातार, और संत सदा उसकी सृष्टि के भीतर खोज किए हुए हैं कि मैं कौन। क्या परमात्मा इतना बेदर्द है कि वह बता नहीं सकता कि मेरी सृष्टि में क्या छुपा? वह दर्द का इलाज नहीं बता सकता, वह रोगों का इलाज नहीं बता सकता। क्या है मेरी सृष्टि में, इन खोजों को बता नहीं सकता। इतना रहम दिल नहीं है वो। अरुण राय इथोपियस, मुसलसल हादसों से बस मुझे इतनी शिकायत है, मुसलसल हादसों से बस मुझे इतनी शिकायत है कि ये आँसू बहाने की भी तो मोहलत नहीं देते। मुसलसल हादसों से बस मुझे इतनी शिकायत है कि ये आँसू बहाने की भी तो मोहलत नहीं देते। वैज्ञानिक खोज कर रहे हैं, बता नहीं सकता आगे मेरी सृष्टि में क्या है, खोजने का क्या फायदा। तुम मेरे बच्चे हो, व्यर्थ में परिश्रम मत करो, मैं ही तुम्हें बता देता हूँ। ये भी कैसा पिता हुआ। और ऋषि मनीषी अपने भीतर अपने आप को खोजने की चेष्टा कर रहे हैं, क्या वो रास्ता नहीं बता सकता कि कैसे उतरेंगे हम? मनुष्य की इतनी ही बेबसी है, इतना असहाय है वो कि मनुष्य जिसे खोज नहीं पाता, परमात्मा उसको क्रिएट कर देता है। मनुष्य जिसका निर्माण, मनुष्य जिसका अन्वेषण नहीं कर पाता, ईश्वर उसका निर्माण कर देता है।
जिसको इन्वेंट नहीं कर पाता साइंटिस्ट, प्रकृति उसको सृजन कर देती है। कितना असहाय है मानव। और तुम कहते हो कि अपने बच्चों को बता नहीं सकता। मतलब तुम्हें पक्का भरोसा है कि तुम हो। तुम कहाँ हो खोजना तो खोजो तो तुम हो कहाँ? प्याज की ऊपर के परतों को अगर उघाड़ दिया जाए तो प्याज कहाँ है बता पाओगे? परतें ही प्याज हैं, परतों का समूह ही प्याज है। तुम हो कहाँ जो तुम्हें बताए? वह ही तो है, किसको बताए, क्यों बताए? वह मात्र वह है, तुम हो ही नहीं, बताए किसको? उसकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं बनती। तुम्हारी कोई ज़िम्मेदारी स्वयं को कुछ बताने में बनती है? नहीं। क्या बताओगे जो तुम जानते हो? अगर अज्ञान की परत तुमने बना ली है, इसमें ईश्वर का कोई कसूर नहीं। ये परतें तुम्हारी बनाई हुई हैं, ये तुम्हारी क्रिएशन है। और मनुष्य कितना असहाय है। मनुष्य जिसको खोज नहीं पाता, ईश्वर उसका क्रिएट कर देता है, उसको क्रिएशन कर देता है। और अपने आप को तुम बहुत शक्तिशाली समझते हो, ईश्वर तक को चैलेंज कर देते हो। देखो हमने खोज लिया, क्या खाक खोज लिया। जो खोजा वो खोजने जैसा था ही नहीं, और उसको चैलेंज कर रहे हो जिसने निर्माण कर दिया। किसको पता है? वैज्ञानिक बेचारे रात भर दिन आविष्कार कर रहे हैं, और उसकी सृष्टि को वो बता नहीं सकता कि मेरे कैसे राज छुपे हैं। वो बता नहीं सकता कि कैंसर का इलाज ये है, यद्यपि उसकी सृष्टि में है। वो बता नहीं पाता कि कोरोना का इलाज क्या है, यद्यपि उसकी सृष्टि में है।
प्रश्न लगेगा, ठीक है। ठीक है नहीं, क्योंकि जिस तल से तुम प्रश्न पूछ सकते हो उसी तल से प्रश्न आया है। उस तल पे उतर जाओ जिस तल से प्रश्न पूछा ही नहीं जा सकता, जहाँ उत्तर ही उत्तर है, जहाँ प्रश्न का नाम और निशान भी नहीं, उत्तर ही उत्तर है। सभी प्रश्न विफल हो जाते हैं, वहाँ उतर जाओ। और ये उसका खेल है, किसी को बताने की आवश्यकता क्या है? खेल का ही स्वाद है, खेल का ही मजा है। अगर खेल को उघाड़ दिया जाए तो उसमें मजा क्या रहा? असल में ये जीवन, बच्चे जो खेलते हैं लुक मचाई, कुछ छुप जाता है, दूसरा ढूंढता है। अगर पता ही चल जाए वो है कहाँ, तो खेल का सरप्राइज रहा कहाँ, खेल का मजा ही खो जाएगा। ढूँढने में ही मजा है, तुम ढूंढो तो और पाओगे। सरप्राइज तो यहाँ है, ढूँढने में सरप्राइज मिलेगा, बताने में कोई सरप्राइज नहीं। ढूंढना भी बड़ा प्यारा है। ये खेल है उसका, कोई दूसरा है नहीं, एक ही है। दादू दूजा को नहीं, एको अहम द्वितीय नास्ति, एक ओंकार। सभी संत एक भाषा में बोलते हैं। जब दूसरा कोई है नहीं तो किसको बताए? इतनी तुम्हें समझ नहीं आई। खुद को क्या बताए? खुद तो सब जानता है और वही है, दूसरा कोई है नहीं जिसको बतलाए। तुम समझते हो कि दूसरा है। तुम समझते हो कि परमात्मा मुझे बताए। ये साइंटिस्ट बेचारे रात भर जागते हैं। एक बच्चा पीड़ा सह रहा है, कैंसर है, दर्द सह रहा है, चीखो चिल्लाहट मची है, तो बता देना चाहिए कि इसका इलाज क्या है। अगर बता ही दिया तो सारे खेल का स्वाद किरकिरा हो जाएगा। यही तो आश्चर्य है जो अंतिम घड़ियों में पता चलता है। तभी तैत्तिरीय उपनिषद का ऋषि कहता है, आश्चर्य आश्चर्य। अगर बता ही दिया तो आश्चर्य समाप्त हो जाएगा। इसी आश्चर्य को जानो, इसी आश्चर्य में उतरो, सब पता चल जाएगा। जो पूछा वो भी, जो नहीं पूछा वो भी, सब पता चल जाएगा। उतरो, भीतर उतरो। क्या परमात्मा इतना दुष्ट है? अगर हम उसके बच्चे हैं तो हमें बतला नहीं सकता कि इस औषधि में ये चीज है, खोजना क्यों पड़े? फिर तुम क्या जक मारने यहाँ आए हो? क्या करोगे? अगर सब कुछ ईश्वर तुम्हें बतला दे तो करोगे क्या? बस चारपाई तोड़ते रहोगे। ये तो कोई मजा ना हुआ जीने का। एक व्यक्ति मर के ऊपर पहुँच गया। हर दिन यहाँ उत्पात मचा रखता था, कभी कुछ कर दिया, कभी कुछ कर दिया। कोई राजनीतिक होगा, ये राजनीतिक रोज कोई ना कोई झंझट खड़ी कर देते हैं जानबूझकर। कोई राजनीतिक हुआ होगा, मरा ऊपर गया।
तो धर्मराज बोला, किधर जाना है बताओ? स्वर्ग जाना, नर्क जाना? कहता दोनों दिखा दो। ठीक धर्मराज ने कहा, पहले इसे स्वर्ग दिखा दो। आदमी अच्छा मालूम पड़ता है। स्वर्ग दिखाया गया। स्वर्ग के भीतर बैठे हैं मुनि जी, पद्मासन, कंठी माला, नाम जप रहे, भजन गा रहे, कीर्तन हो रहा है, अपनी अपनी शिलाओं के ऊपर बैठे बैठे। देखा, सारा स्वर्ग फिर लिया, मजा नहीं आया। मैं क्या है, ये भी कोई जीवन है, ये कोई स्वर्ग हुआ? कोई खुशी जैसी बात तो इसमें दिखती नहीं। हाँ ये ठीक है, कल्प वृक्ष है, जो मांगोगे वो मिल जाएगा, लेकिन फिर मैं क्या करूंगा? उत्पाती मनुष्य सदा ऐसा सोचता है, तभी तो उत्पात करता है। यही तो डायोजनीज ने कहा। पूछा उसने, क्यों कत्लो गारत करते हो तुम? क्यों मारते हो लोगों को? क्यों उसका धन लूटते हो? क्यों उनके शरीरों को काट देते हो? सिकंदर ने कहा, मैं सारी धरती को जीत लेना चाहता हूं, उत्पात मचाना चाहता हूं। क्यों? सब इकट्ठा कर लेना चाहता हूं। और फिर क्या करोगे? फिर मैं आराम करूंगा। राजा, अगर आराम ही करना है तो मैं बिना कत्लो गारत किए, बिना बिना सोने के एक जगह पे इकट्ठा किए, बिना खून बहाए मैं आराम कर रहा हूं। झोंपड़ा भी ठीक ठाक ही है, बदन पे कुछ नहीं, लेकिन आराम कर रहा हूँ, बिना कुछ किए आराम कर रहा हूँ। अगर आराम ही करना है तो फिर उत्पात क्यों छोड़ो? उत्पात के बिना आराम बड़े मजे से कर पाओगे। लेकिन बहाने हैं, उत्पाती मनुष्यों के बहाने हैं। कहाँ आराम कर पाते हैं? तुम कभी आराम कर पाते हो? गौर से देखना अपने जीवन को। एक लक्ष्य पूरा होता है, ये कर देंगे, उसके बाद आराम करेंगे। पुत्र पुत्रियों की शादी कर देंगे, उसके बाद आराम कर देंगे, फिर नए क्लेश उत्पन्न हो जाते हैं। फिर पोतों पोतियों को बड़ा करना, फिर उनकी विवाह शादी करना, और तुम पूरे हो जाते हो, काम पूरे नहीं होते। अगर आराम ही करना है तो इसी क्षण शुरू कर दो, इसी क्षण कर सकते हो आराम, कोई नहीं रोकता है। अभी आज ही मुझे कमेंट आया, मैं कल घर से भाग गया था बाबा, पकड़ा, लोगों ने पकड़ लिया। लोग मुझे पूछने लगे कहाँ जा रहे थे घर, भाग के कहाँ जा रहे थे? मैंने कहा ध्यान करने जा रहा था। तो कहने लगे ये पागल है। निशानी तो पागलपन की ही है। मैंने कब कहा कि भाग जाना? मैं सदा ही कहता हूं, मैंने भी पागलपन किया था। हनुमान जी ने कहा घर बैठे मिल जाएगा, यहाँ मत भागो, यहाँ कुछ नहीं है, घर बैठे मिल जाएगा, घर बैठो। वापस आना पड़ा तुम्हारी तरह। तुम घबरा जाते हो, लेकिन लौटना वहीं पड़ता है जहाँ से भागे थे। ये मन है, मन के ख्यालात हैं, पेंडुलम की तरह कभी इस अति पे जाते हैं, कभी उस अति पे जाते हैं। तुम ठहर तो पाते ही नहीं। ये भागना भी ठहराने से भागना है। मैंने ठहरना बताया, तुम भागे। फिर समझे क्या मेरी बात को? मैंने कहा ठहर जाओ जहाँ भी हो, और तुम घर से भागे ठहरने के लिए, जबकि ठहरा तो घर पर भी जा सकता है और ज़्यादा अच्छे तरीके से घर में ठहरा जा सकता है। वहाँ सभी सुविधाएँ उपलब्ध हैं। बाहर जाके तुम, तुम्हें और दौड़ना पड़ेगा, सुविधाएँ एकत्रित करने के लिए दौड़ना पड़ेगा। वहाँ दौड़ और ज़्यादा लंबी हो जाएगी। किसने कहा भागो? मैंने तो कहा ठहरो। मैं तो भागने को सदा ही मना करता हूँ, और तुम मेरे प्रवचन सुनकर भागे। क्यों भागे? कि ठहरना है इसीलिए भागे। ध्यान में जाना है यानी ठहरना है, ठहरने के लिए भागे। जबकि ठहर तो यहाँ भी सकते हो, यहाँ ज्यादा मजे से ठहर सकते हो। सब बना बनाया जुगाड़ है यहाँ ठहरने का, बस ठहरना तो तुमने है। तुम ठहर जाओ, उत्पात मत मचाओ। तो स्वर्ग से वापस आ गया। नहीं, जची नहीं बात, नरक ले चलो। नरक ले गए। मैं झगड़े, लड़ाई झगड़े, एक दूसरे को कूट पीट रहे हैं, कत्लो गारत हो रही है, लहू बिखर रहा है, दुनिया भर के उत्पात, कांटों पे सुलाया जा रहा, कड़ाहों में तला जा रहा, निंदा हो रही, चुगली हो रही, वक्तव्य हो रहे, भाषण, ये सब राजनीतिज्ञ वहीं थे। खुश हुआ अपने मित्रों को देखकर, ठीक यहाँ जचेगी। वहाँ तो अपने हिसाब का कोई आदमी ही नहीं था, बात करने तक को राजी नहीं, आँखें मूंदे बैठे, देखने की हिकमत भी नहीं करते कि कौन आया। उस व्यक्ति को नरक बड़ा जचा, चीखो पुकार हर तरफ, लड़ाई झगड़े फसाद दंगे सब देखकर बड़ा खुश हुआ, जच गई बात। वो भी कोई बात है, न देखते हैं न सुनते हैं किसी को, किससे क्या कहें। यहाँ जच गई, खूब बतियाएँगे, गाली गलोच करेंगे, मार पिटाई करेंगे। नरक बड़ा जचता है।
तुम सभी ने नरक बना लिया है अपना। स्वर्ग बनाना तो बड़ा आसान है, जिसे तुम इतना मुश्किल समझते हो, नरक बनाना मुश्किल है, क्योंकि वो तुम्हारी प्रकृति के खिलाफ पड़ता है। तुम्हारी प्रकृति तुम्हें स्वर्ग बनाने में सहायता करती है, नरक तुम प्रकृति से विपरीत जाके बना पाओगे। इस बात को ध्यान से समझ लेना। जब भी तुम अपना नरक निर्मित करते हो तो प्रकृति से विरुद्ध जाके करते हो। प्रकृति तो तुम्हें स्वर्ग बनाने के लिए सदा ही पुकारती है, लेकिन तुम प्रकृति से विपरीत, उसकी धारा से विपरीत तैरते हो, हाथ पांव मारते हो। प्रकृति से विपरीत जाके तुम अपना नरक निर्मित करते हो, प्रकृति की धारा में बहते नहीं। नरक तुम स्वयं बनाते हो, प्रकृति सदा ही स्वर्ग बनाने को आतुर है। स्वर्ग बनाना बड़ा आसान है, बहना भी कोई दुष्कर है, बहना कोई मुश्किल काम है क्या? बस छोड़ देना अपने आप को उस सहज प्रवाह के भीतर, नदिया की उस धार के भीतर। कोई मुश्किल काम है? तैरना मुश्किल है, तैरना सीखना पड़ता है, बहना तो सीखने की आवश्यकता नहीं। बह तो खुद ही जाओगे, वो तो नदियां ही बहा के ले जाएगी उसकी धारा में। लेकिन तैरने के लिए तुम्हें, अपना दुख बनाने के लिए, नरक बनाने के लिए तुम्हें मेहनत करनी होती है। स्वर्ग बनाने के लिए किसी तरह की मेहनत करने की आवश्यकता नहीं। स्वर्ग तो यही है, नरक भविष्य में है, नरक अतीत में था, इसलिए तुम नरक बनाते हो। कभी अतीत की स्मृतियों में खो जाते हो, कभी भविष्य की योजनाओं कल्पनाओं में खो जाते हो। तुम नरक बनाने के दक्ष हो, तुम माहिर हो अपना नक्श बनाने, नरक बनाने में। तुम स्वर्ग बनाते ही नहीं, तुम वर्तमान में ठहरना जानते ही नहीं, तुम वर्तमान में रुक ही नहीं पाते, भाग जाते हो। कल ये महाशय भाग गए, मुझे क्या खाक समझे?
मैंने कहा रुको, तुम भागे। मेरी बात सुनी कहाँ तुमने? मैंने कहा ठहरो, तुम भागे। तो मेरी बात तुमने कहाँ सुनी? और भागे भी ठहरने के लिए भागे। कमाल की बात। मन बड़ा चालाक है। मन नए नए उपदेश देता, मन बड़ी खोजें करता है, नित्य नूतन खोजें करता है। ठहरने के लिए भागा। अजीब अजीब तर्क है, अजीब अजीब डेफिनेशंस हैं। बताए किसे ईश्वर, दादू दूजा कौन है? जब वो ही है और वो जानता है। यह प्रश्न अज्ञानी ही कर सकता है, ज्ञानी व्यक्ति का प्रश्न नहीं। ज्ञानी व्यक्ति प्रश्न ही नहीं करता, अज्ञानी ही प्रश्न करता है, मूढ़मती ही प्रश्न करता है। क्यों नहीं अपने बच्चों को आसान राह बता देता? क्यों नहीं कैंसर का इलाज बता देता? सब इलाज उसे पता है जिसने सृजना की, बिल्कुल पता है, लेकिन खेल कैसे खेला जाएगा? फिर तो खेल खेल ना रहा, फिर तो कुछ भी ना रहा। क्या करोगे अगर तुम्हें सुखी कर दिया जाए? स्वर्ग से भाग खड़े होगे। वो आदमी समझदार था जो स्वर्ग से भाग खड़ा हुआ, क्योंकि स्वर्ग तो बहुत ही इजी है बनाना। स्वर्ग अभी मौजूद है, नरक भविष्य में मौजूद है, नरक अतीत में मौजूद है, स्वर्ग अभी मौजूद है। और तुम्हारी मुश्किल यही है, तुम्हारी कठिनाई यही है कि तुम अभी में ठहरना जानते नहीं। इतना इजीएस्ट है स्वर्ग में प्रवेश करना, दुख में प्रवेश करना तो बड़ा मुश्किल है। दुख को तुम्हें बड़ी मुसीबतों से बनाना पड़ता है, और तुम कहते हो कि दुखों से हम पीछा ही नहीं छोड़ पाता। दुखों को बनाना मुश्किल है, सुखों को बनाना तो बड़ा आसान है। स्वर्ग तो जब चाहे निर्मित कर लो, स्वर्ग के तो खजाने तुम स्वयं ही हो।
नरक तुम्हारी पुरुषार्थ से बनी गई अभिव्यक्तियाँ हैं। नरक तुम्हारा निर्माण है, स्वर्ग प्रकृति का निर्माण है। वह क्यों बताए? जो जानता है वह क्यों बताए? उसे बताने की कोई आवश्यकता भी नहीं, क्योंकि उसे पता है। बताऊँ किसको? भोग किसको लगाऊँ? शिक्षा किसे दूँ? उसके सिवा कोई है? खुद को बतलाए, पागल हुआ है? नहीं। और फिर उसकी प्रकृति के नियमों का क्या होगा? अगर कोई कैंसर से युक्त है तो अवश्य ही उसने कोई खान पान में खराबी की होगी। कोई और पिछले इस जन्म में ऐसा काम किया होगा जिसका परिणाम वो भुगतना पड़ता है उसे। भुगत रहा है, कैसे भुगत पाएगा? तुम्हारी संयोजना के हिसाब से तो कुछ भी नहीं होगा। सृष्टि अगर तुम्हारे हिसाब से बनाई जाए तो सृष्टि बन ही नहीं पाओ। सृष्टि का सृजन हो ही नहीं पाएगा अगर वो तुम्हारे ढंग से बनाएगा तो। यह तो तुम्हें पूछता नहीं। इसलिए सृष्टि में इतनी एक्यूरेसी है कि वह किसी से पूछता नहीं और वह किसी को बताता भी नहीं। क्यों बताए, क्यों पूछे? पूछने के लिए भी दूसरा नहीं है, बताने के लिए भी दूसरा नहीं है, दूसरा है ही नहीं, वो ही है, यानी तुम ही हो। अष्टावक्र के इस सूत्र में उतरे, मैं यह शरीर नहीं हूँ और नहीं ये शरीर मेरा है। मैं यह शरीर नहीं हूँ, ध्यान से सुनिएगा, और नहीं ये शरीर मेरा है, मेरा कुछ नहीं, उसी का है। न मैं शरीर हूँ, न शरीर मेरा है, मैं तो ज्ञान रूप हूँ।
मैं चेतना हूँ, मैं कॉन्शियसनेस हूँ, मैं हूँ, बस इतना जानता हूँ मैं हूँ। होने का मतलब चेतना होता है। मैंने कल भी समझाया था, कंप्यूटर तुम्हारे से ज्यादा दिमाग रखता है, तुम्हारे से ज्यादा जल्दी कैलकुलेशन कर लेता है कैलकुलेटर, तुम्हारे से ज्यादा स्मृति है कंप्यूटर की, तुम्हारे से ज्यादा काम करता है रोबोट बिना थके। लेकिन जड़ क्यों है? क्योंकि उनमें होने का आभास नहीं है। अगर कंप्यूटर के भीतर चेतना आ जाए तो कंप्यूटर तुम्हारा कहना नहीं मानेगा। कंप्यूटर कहेगा मैं हूँ, खबरदार अगर कीबोर्ड के ऊपर हाथ रखा, बखियाँ उधेड़ दूँगा। और रोबोट कहेगा मैं क्यों तुम्हारा कहना मानूं, मेरे माँ बाप भी तो हैं, मैं क्यों लड़ूं युद्ध में, मैं किसी से दुश्मनी क्यों मोल लूँ। कैलकुलेटर कहेगा अपने दिमाग से काम करो, मैं तुम्हारा काम क्यों करूँ, अपना काम खुद करो। मैं होने का भाव नहीं है, वो जड़ है। यद्यपि तुम्हारे से ज्यादा समझदार है, तुम्हारे से ज्यादा स्मृतियों को संग्रहित किया है, तुम्हारे से ज्यादा शक्ति है, तुम्हारे से ज्यादा काम करता है। मशीन कितने दिन चलती रह सकती है, कंप्यूटर कितने घंटे काम कर सकता है, और कंप्यूटर के भीतर दुनिया भर की चीजें आप फीड कर सकते हो, दिमाग में नहीं हो सकते। फर्क क्या है जड़ और चेतन में? चेतन के भीतर ये भाव, चेतना के मैं हूँ, ये आभास चेतना को जड़ से अलग करता है। मैं यह शरीर नहीं हूँ और यह शरीर मेरा नहीं है। मैं तो ज्ञान रूप हूँ, मैं अस्तित्व हूँ, मैं हूँ। ऐसा निश्चय करने वाला विदेह देह उसकी नहीं है, देह से परे ऐसा जानता हुआ मुक्ति को प्राप्त हुआ, वह व्यक्ति मुक्ति को प्राप्त ही है। जो ये जानता है कि मैं ना शरीर हूँ ना शरीर मेरा है, वो ही मुक्त है। कल ही मुझे एक प्रश्न पूछा, ये पिहोवा में जो जाते हैं लोग, गया जी में जो जाते हैं लोग मुक्ति कराने के लिए, जो व्यक्ति मर जाता है उसकी मुक्ति हो जाए, इसके लिए जाते हैं। बाबा इसमें क्या राज है? कोई राज नहीं, ये झूठ है, पाखंड है, व्यापार है, यह एक कारोबार है, धंधा है पंडितों पुरोहितों का। किसे मुक्त करोगे जरा ये तो समझाओ। और मुक्ति ऐसे थोड़ा होती है कि चार श्लोक बोल दिए, चार मंत्र बोल दिए पांडे ने और तुम मुक्त हो गए। इतना सस्ता है मुक्त? यह व्यक्ति जो मंत्र बोल रहा है खुद बंधन में है, खुद बंधा हुआ है, इसको मुक्ति का कोई पता ही नहीं चला। यह लोभ में बंधा हुआ है, धन एकत्रित करने के लिए धंधा चलाता है, इसे मुक्ति का स्वाद भी नहीं पता, इसे मुक्ति का अर्थ भी नहीं पता। मुक्ति तो बड़ी प्यारी चीज है, यह मुक्त कराएगा और तुम इससे मुक्ति के लिए जाते हो। मुक्ति इतनी सहज अवस्था नहीं है कि तुम्हारे पंडितों के चार श्लोक बोलने से वो मुक्ति हो जाए। हाँ, तुम्हारे मन का वहम टूट जाता है। ये मन बड़ा वहमी है, वहाँ जाकर जब लौट के आ जाता है तो तुम समझ लेते हो कि ठीक हमने मुक्ति भी करवा दी, यद्यपि कोई मुक्ति नहीं। वो खुद भी मुक्त नहीं बेचारे जो तुम्हारी इन आत्माओं को मुक्त करवाते हैं। थोड़ा इसके रहस्य को जान लें। इसमें आज सारी दुनिया उलझी खड़ी है, भारतवर्ष विदेशों में तो ऐसी बात है नहीं। वो तो मुक्ति वगैरह की चीज को मानते ही नहीं, वो तो कहते हैं बस एक जन्म है, मुक्त काहे, अगले जन्म में जाना काहे जब है ही नहीं। तो ना ईसाइयत में ना मुसलमान में।
मुक्ति का कोई मतलब नहीं। यह हमारे हिंदुस्तान में ही मुक्ति, यहाँ ही पिहोवा है, यहाँ ही गया है। किसे मुक्त करोगे? अब इसके रहस्य को धीरे से इसके भीतर उतर के समझने की चेष्टा करें। जो व्यक्ति मर जाता है, यानी जिसका शरीर मर जाता है, उसको नया घर देने की जिम्मेवारी प्रकृति की है। कोई सहजता में मर गया, अपनी आयु भोग के मर गया, शरीर क्षीण हो गया, ये घर रिहाइश के योग्य न रहा, आत्मा बाहर छलांग लग गई, ये घर अब जीर्ण शीर्ण हो गया, इसके भीतर रहने का कोई प्रयोजन न रहा, उसने शरीर छोड़ दिया, इसे तुम मृत्यु कहते हो। या तुम्हारे एक्सीडेंट में मृत्यु हो गई, दुर्घटना हो गई, मृत्यु हो गई, शरीर मर गया, या किसी ने आत्मघात कर लिया, सुसाइड कर लिया, शरीर ना रहा, या किसी बीमारी के कारण कोई मर गया। ईश्वर कभी भी किसी भी व्यक्ति को एक निश्चित आयु देखकर नहीं भेजता। प्रकृति प्रत्येक पुरुष को उसकी जिम्मेदारी है, जो घर विहीन है उसे घर उपलब्ध करवा दे, लेकिन उसमें प्रकृति का एक नियम है जो आड़े आता है। वह आड़े आता है को जो ज्यादा बुद्ध पुरुष लोग हैं वहाँ प्रकृति असमर्थ है। बुद्ध जाग गया है, अपना गर्भ स्वयं चुनेगा। इसमें प्रकृति हस्तक्षेप कर नहीं सकती। और जो व्यक्ति इतना दुष्ट है जिसके लिए गर्भ उपलब्ध ही नहीं, राक्षस वृत्ति का आदमी, जिसने इतनी कत्लो गारत हिंसा फैलाई, नफरत फैलाई, लहू बिखेरे जमीन लाल कर दे, उस व्यक्ति के लिए उचित गर्भ उसके कर्मों के हिसाब से उपलब्ध नहीं है। तो कृति प्रकृति वहाँ भी मजबूर हो जाती है।
क्योंकि उसके कर्मों के हिसाब से उसे गर्भ मुहैया नहीं है अभी। जब आएगा प्रकृति उसे उपलब्ध करवा देगी। ये दो अवसरों पर प्रकृति गर्भ उपलब्ध नहीं करवाती। फिर आप पिहोवा जाओ, गया जाओ, कहीं भी जाओ, जहाँ प्रकृति असमर्थ हो गई आपको गर्भ उपलब्ध करवाने में, वहाँ तुम्हारे पांडे पुरोहित श्लोक पढ़ते रहे दिन भर रात, वेद मंत्र पढ़ते रहे, कुछ नहीं होने वाला। वो शब्द हैं, लिपियाँ हैं। मुक्ति शाब्दिक अर्थों में जंजालों में बंधी हुई चीज नहीं जो कि बोल दिए जाएँ और तुम मुक्त हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं। समय से पहले अगर किसी का घर टूट गया या उसने तोड़ लिया, कुछ गलती हो गई या कुछ रोग लग गया, किसी सर्कमस्टेंस की वजह से दरार आ गई, टूट गई, तो नया शरीर प्रदान करना ये प्रकृति की जिम्मेवारी है। नॉर्मल चेतना को, नॉर्मल व्यक्ति को प्रकृति गर्भ उपलब्ध करवाएगी ही करवाएगी। यह प्राकृतिक जिम्मेवारी, चाहे वो हर साल गर्भ बदले, कुछ भी ऐसा इंसिडेंट हो जाता है, गर्भपात हो जाता है, मिसकैरेज हो जाता है, अबॉर्ट हो जाता है, ये सब हैपनिंग है जो आप देख नहीं पाते, जो आप सोचते नहीं, आप उसे ही सोचते हो। अगर किसी की दुर्घटना हो गई या कोई सहज मर गया या किसी ने कॉमिट सुसाइड कर लिया, आप उसे ही जान पाते हो। ऐसी आत्माओं को आप कहाँ जान पाते हो जो मिसकैरेज हो गया, जो अबॉर्ट कर दिया गया, जो निश्चित समय की अवधि के पहले गिर गया, उसे भी शरीर चाहिए। शरीर मिल गया था, लेकिन कोई प्राकृतिक व्यवस्था में व्यवधान पड़ने के कारण वह गर्भ टूट गया, वह घर फिर टूट गया। नया घर देने की जिम्मेदारी फिर प्रकृति के ऊपर। प्रकृति का ये काम है, प्रकृति का ये जिम्मेवारी प्रकृति को सौंपी गई है। जिसका भी घर टूट गया उसको नया घर मुहैया कराना। नहीं जचा कोई घर, आपने कमिट कर लिया सुसाइड, प्रकृति आपसे नहीं पूछेगी आपने क्यों किया, नहीं। प्रकृति का सिर्फ काम इतना है, अगर घर नहीं है, जिसके पास घर नहीं है उसे घर दे देना प्रकृति का काम। कोई पंडा या पुजारी या कोई व्यक्ति श्लोक बोल के, मंत्र बोल के किसी स्थान विशेष पर आपकी आत्मा को मुक्त नहीं कर सकता। किसी में इतनी हिम्मत नहीं, किसी में इतनी ताकत नहीं प्रकृति के सिवा। प्रकृति असीम ताकत रखती है, प्रकृति को सारे नियम कायदे पता है, तुम्हारे पंडों को कुछ भी नहीं पता। अभी तुम कह के हटे हो कि वैज्ञानिक खोज रहे हैं, आदमी खोज रहा है उसको जिसे परमात्मा ने बना दिया है, उस क्रिएशन पर इन्वेंट कर रहा है। परमात्मा ने रेत का एक कण बना दिया और साइंटिस्ट अभी भी नहीं खोज पाया कि ये कण बनाया कैसे परमात्मा ने। हैरानीजनक बात है, परमात्मा ने बना भी दिया, समग्र संसार विश्व बना दिया, ब्रह्मांड अस्तित्व बना दिया, और वैज्ञानिक अभी ये भी नहीं खोज पाया कि ये कण रेत का बनाया कैसे। ये खोज पाया बामुश्किल कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, बस बनाया कैसे ये खोज नहीं पाया, और यह खोज पाएगा भी नहीं कभी। मनुष्य में इतनी समझ कभी नहीं आएगी कि ये बना कैसे, वो बना के दिखा देने, नई सृजना को वो नहीं कर सकता। इसलिए फिजिक्स कहती है matter can neither be created nor can be destroyed. तुम इसे क्रिएट भी नहीं कर सकते, तुम इसको विनष्ट भी नहीं कर सकते। तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं, किसे मुक्त करोगे? सबके धंधे हैं।
बस तुम्हारे मन की तसल्ली हो जाती है। तुम लौट आते हो, कोई मुक्त नहीं होता। किसी को तुम्हारे मंत्रों के उच्चारण से शरीर उपलब्ध नहीं होता। शरीर उपलब्ध कराना बहुत वृहित काम है, महत काम है, और यह प्रकृति ही कर पाती है। तुम्हारे चार मंत्रों को, श्लोकों को बोल देने से प्रकृति गर्भ उपलब्ध कराने में सक्षम नहीं हो जाती। वह तुम्हारे मंत्र ना भी बोलोगे तो भी उपलब्ध करवाएगी। तुम कोई भी मान्यता रख सकते हो। इस्लाम की मान्यता हो सकती है, ईसाइयत की मान्यता हो सकती है, सनातन की मान्यता हो सकती है। तुम्हारी मान्यताओं के हिसाब से प्रकृति काम नहीं करने को है। प्रकृति अपने विधान के हिसाब से काम करेगी। तुम्हारी मान्यताएँ उसके आगे बोनी है, तुम्हारी मान्यताओं को वो उपेक्षित कर देगी। तुम क्या मानते हो, यह प्रकृति पाबंद नहीं है इस बात की। प्रकृति अपनी चाल चलेगी। ये तुम्हारे पंडितों पुरोहितों के बने गए पाखंड हैं। सप्ताह करवा लो, मुक्त हो जाओगे। ये लोग पाप कमा रहे हैं, जब इन्हें पता ही नहीं कि आत्मा होती क्या है। यद्यपि शास्त्रों में पढ़ के बता देंगे, अनुभव कुछ भी नहीं, अनुभव के नाम पर शून्य, तो आत्मा की मुक्ति कैसे करवा पाएँगे? भागवत की कथा सुनने मात्र से या कहने मात्र से मुक्ति का क्या संबंध है? मुक्ति का कोई संबंध नहीं। मुक्ति तो चरम परम दशा है, बाद में जाकर मुक्ति मिलेगी जब मिलेगी। अब तो बात है शरीर धारण करने की, जो कि दुर्घटनावश या किसी कारण से ये शरीर छूट गया है, उसको दूसरा शरीर उपलब्ध करवाना है ताकि आगे की यात्रा शुरू हो सके। और यह तुम्हारे पंडितों के श्लोकों से प्रकृति यात्रा उपलब्ध ना करवाएगी। जो मानते नहीं कि दूसरा जन्म है, उन्हें भी दूसरा शरीर मिलता है, ये मत भूल जाना। अगर इस्लाम नहीं मानता, ईसाइयत नहीं मानती कि अगला जीवन है, तो प्रकृति उन लोगों को गर्भ नहीं उपलब्ध करवाती। नहीं नहीं, प्रकृति अपने काम से, अपनी चाल से चली जाती है। जब ईसाइयत मानती थी कि सूरज पृथ्वी के इर्द गिर्द घूमता है, सूरज पृथ्वी के इर्द गिर्द घूमता है, और जब इसका ऐतराज उठाया, गैलीलियो गैलीली ने, नहीं ये गलत लिखा है बाइबल में, सूरज पृथ्वी के गिर्द नहीं घूमता है, पृथ्वी चक्कर लगाती है सूरज के इर्द गिर्द, मैंने देखा है अपनी दूरबीन से। लेकिन ईसाइयत की तो किताब में लिखा था, ये तो बाइबल में लिखा है कि सूरज घूमता है पृथ्वी के आसपास, यद्यपि लगता तो ऐसा ही है। तो ईसाइयत अड़ गई, गैलीलियो गैलीली को सजा दी गई, उसके घर में नजरबंद कर दिया गया। जेल तो जेल है, घर हो चाहे बाहर हो, कैद कर लिया गया। गैलीलियो गैलीली बहुत बड़ा वैज्ञानिक हमने खो दिया। कैथोलिक चर्च के पादरी ने उसके मरने के साढ़े तीन सौ साल के बाद ये बात मानी कि हाँ, पृथ्वी ही घूमती है सूर्य के गिर्द। लेकिन एक व्यक्ति की आहुति तो हमने ले ली, जो न जाने कितनी और खोजें करता, उसकी आहुति हमारे धर्मशास्त्रों ने ले ली। तुम्हारे धर्मशास्त्रों में क्या लिखा है? प्रकृति के लिए वो कूड़ा है, कूड़ा। यद्यपि अपने अपने धर्मशास्त्रों को सभी सीने से लगाए फिरते हैं, लेकिन प्रकृति इस बात का ध्यान नहीं करती कि तुम्हारे शास्त्रों में लिखा क्या है। प्रकृति अपने चाल चलती है, जैसा चलती है। जब लिखा था बाइबल में कि घूमता है सूरज पृथ्वी के इर्द गिर्द, तब भी पृथ्वी ही घूमती थी सूरज के इर्द गिर्द। प्रकृति ने अपनी व्यवस्था इसलिए नहीं बदली कि बाइबल में लिखा है चलो अपनी गति बदल लो। नहीं। तुम्हारे शास्त्रों में क्या लिखा है, प्रकृति इससे कुछ लेना देना नहीं है। प्रकृति का अपना ही सिद्धांत है। तुम्हारा सिद्धांत कहता है कि तुम्हारी मरी हुई आत्मा, मरा हुआ शरीर, कैसे उसको नया गर्भ मिलेगा। ये तुम्हारी अपनी लिखा लिखावट है। प्रकृति इसकी पाबंद नहीं है। प्रकृति का अपना नियम है, जिसके पास भी शरीर नहीं उसको नया शरीर दे देना। अगर फिर वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया तो उसके घर कोई कमी नहीं। बार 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 तुमने कितने जन्म बदले, अंत तक जब तक तुम मोक्ष को प्राप्त नहीं होगा, प्रकृति अपना कर्म करती ही रहेगी।
तुम थक जाओगे, प्रकृति नहीं थकेगी। दाता दे लेंदा थक पा, जुगा जुगंतर खाई खा। तुम थक जाओगे, प्रकृति नहीं थकेगी। प्रकृति अपने नियमों से आबद्ध, अटल, अपनी गति से मस्त चाल चलती है, तुम्हारी फिक्र नहीं करती। क्या लिखा बाइबल में, क्या लिखा कुरान में, क्या वेद में, क्या पुराण में, कुछ नहीं मतलब उसे। इसलिए वो तुम्हारे धर्म शास्त्रों के अनुकूल नहीं चलती, इस बात का ध्यान रखना। तुम्हारे धर्म शास्त्रों में क्या लिखा है यह प्रकृति मालूम भी कभी नहीं करती, ये तुम्हारी खोपड़ी ही मालूम करती है। मुक्त हो जाता है पिहोवा में। बाबा ये बात ठीक है या गलत? गलत है। कोई पिहोवा नहीं, कोई गया नहीं। व्यक्ति मुक्त होता है, बस मुक्त होता है। जब मुक्त होता है उसे मुक्ति कहते हैं। मुक्ति का एक ही अर्थ है जो सभी संत बोलते हैं, वो ही मुक्ति होती है। उससे पहले कोई मुक्ति नहीं होती। उससे पहले तो नया गर्भ धारण होता है, उससे पहले तो नया शरीर मिलता है। शरीर बदलते हैं। भगवान कृष्ण ने भी यही कहा, शरीर बदलते हैं, बस किसी भी कारण से शरीर खत्म हो गया। वासांसी जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा श्रीराणि विहाय जीर्णा अनन्यानि संयाति नवानि देहि। जैसे हम पुराने वस्त्र उतार कर नए धारण कर लेते हैं, वैसे ही आत्मा पुराने शरीरों को छोड़कर नए शरीरों में प्रवेश कर जाती है। और ये जिम्मेदारी प्रकृति की है। ये जिम्मेदारी तुम्हारे पांडवों पुरोहितों को नहीं है। वो तो लालचवश, लोभवश उनका धंधा है, चौपट हो जाएगा। मुक्ति मुक्ति का उन्हें कोई पता नहीं, मुक्ति मुक्ति का आत्मा का उन्हें कोई पता नहीं। जो ये भागवत की कथा कहते हैं, इन्हें आत्मा तक का कोई ज्ञान नहीं होता। जो ज्ञान होता है किताबी कीड़े होते हैं ये लोग, जैसा देख लिया वैसा बोल दिया, अपने अनुभव से कुछ नहीं बोलते। तुम कहते कागद की लिखी, इसलिए कबीर ने कहा कि तुम झूठे हो, तुम दूसरे का लिखा हुआ ज्ञान कहते हो। ये चपत है कबीर की तुम्हारे मुख पर। तुम कहते कागद की लेखी और मैं कहता आंखन देखी।
मैं ऑथेंटिक हूँ, मैं प्रमाणिक हूँ, मैं अपनी आँखों से जो देखा वो बोलता हूँ। मैं किसी लेखनी को, काले अक्षरों को देखकर नहीं बोलता किसी शास्त्र में लिखा है। इसलिए तुम अगर इनसे पूछोगे, भागवत की कथा कहने वालों से, ये कहेंगे फला शास्त्र में लिखा है, देख लो। शास्त्र प्रबुद्ध व्यक्ति ने लिखा है कि मूढ़ ने लिखा है, इस बात को कौन जानेगा? ये बताओ। पागल भी तो किताब लिख सकता है, मूढ़ अज्ञानी भी तो किताब लिख सकता है। ये शास्त्र तुम्हारे प्रबुद्ध ने लिखे कि अज्ञानी ने लिखा है, ये तुम्हें कौन बताएगा? तुम्हारी मान्यताएँ हैं और प्रकृति तुम्हारी मान्यताओं के हिसाब से नहीं चलती। प्रकृति तुम्हारे पुराणों के हिसाब से नहीं चलती, भागवत के हिसाब से नहीं चलती, ना प्रकृति बाइबल कुरान के हिसाब से चलती है, ना प्रकृति वेद और उपनिषद के हिसाब से चलती है, ना प्रकृति तुम्हारे साइंटिस्ट के हिसाब से चलती है, ना प्रकृति तुम्हारी इच्छा के हिसाब से चलती है। प्रकृति अपने चाल से मस्ती से चलती है, ना रुकती है, ना रोके से रुकती है, ना चलाई से चलती है, निर्बाध चलती है। तुमसे पूछती भी नहीं, तुमको बताती भी नहीं। पेहोवा गया, मुक्ति का कोई संबंध नहीं। तुम्हारी मानसिक विकृतियाँ हैं, तुम करते रहो, रोकता कौन है? कोई नहीं रोकता। मजे से किए जाओ, तुम्हें सांत्वना मिलती है। देखा जाए तो मनुष्य निन्यानवे प्रतिशत काम सिर्फ मात्र सांत्वना के लिए करता है, उसका वहम दूर हो जाए। तुम सबको ओसीडी की बीमारी लगती है कि ये जैसे सभी ओसीडी की बीमारी से ग्रसित, ऐसा लगता है जैसे मनुष्यता इस बीमारी से ग्रसित ही हो गई हो। सभी वहम के शिकार हैं, जो लिखा हुआ है उसको सत्य मानते हैं। सबने अपने अपने सत्य अपने अपने शास्त्रों से उधारे ले लिए हैं और तुम उधार ज्ञान को अपनी दर्शन समझ लेते हो, दिव्य दर्शन समझ लेते हो। तुम शास्त्रों के काले लेखों को पढ़कर दिमाग में स्थापित करके तुम समझ लेते हो बस हम ज्ञानी हो गए। यद्यपि ज्ञान की परिभाषा तक तुम नहीं जानते। यही दुख है।
कोई पिहोवा में तुम्हें नया शरीर धारण करने की व्यवस्था नहीं, कोई गया में नहीं, कोई भागवत में नहीं, कोई किसी शास्त्र में नहीं। ये काम प्रकृति का है। तुम छोड़ो इन बकवादों को, इनमें कुछ नहीं पड़ा है। जो लोग इनको नहीं मानते उन्हें भी शरीर मिलते हैं, जो कब्र में दफन हो जाते हैं उन्हें भी प्रकृति जिम्मा है उनका, उन्हें भी शरीर। ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति मुसलमान मर गया और कब्र में दफन कर दिया गया, वो लाख कुछ माने ना माने, प्रकृति उन्हें नया गर्भ उपलब्ध करवाएगी ही करवाएगी। ईसाइयत को भी, कोई भी धर्म हो, ये काम ईश्वर का है, बखूबी करेगा, तुम्हारे बताए कानूनों पे नहीं चलेगा। तुम क्या आरोपित किए हो तुम्हारी सड़ी हुई खोपड़ियों में, इसकी तरफ प्रकृति देखती ही नहीं। मैं ये शरीर नहीं हूं, नहीं ये शरीर मेरा है, मैं तो ज्ञान रूप हूं, मैं हूं चेतना हूं। ऐसा निश्चय करने वाला विदेह, देह को अपने से अलग जानने वाला व्यक्ति मुक्ति को प्राप्त हुआ, वह मुक्ति को प्राप्त होता है। पिहोवा जाने वाला व्यक्ति मुक्ति को, गया जाने वाला व्यक्ति मुक्ति को, भागवत की कथा सुनने वाला व्यक्ति मुक्ति को, या तुम्हारे अन्य क्रियाकलाप मुक्ति के साथ कोई संबंध नहीं रखते। असल में कोई भी क्रिया मुक्ति से संबंध ही नहीं रखती। सच तो मुक्ति उसे मिलती है जो क्रियाहीन हो गया, जो क्रियाओं से परे हो गया। क्रियाएं उसके सामने हैं और वह एक दृष्टा भाव से सभी कुछ होता हुआ देखता है, वह मुक्त हुआ। कृत और अकृत कर्मों का स्मरण नहीं करता, जो उसने कर दिया और जो उससे हो गया, जो उससे नहीं हुआ उसका पश्चाताप नहीं करता, जो उसने कर दिया उसका भी स्मरण नहीं करता, वह व्यक्ति मुक्त है। सभी प्रकार की आकांक्षाओं से परे होता है। आकांक्षाएं हों, मान्यताएं हों, योजनाएं हों, धारणाएं हों, थोपनाएँ हों, स्मृतियाँ हों, संस्कार हो, जो व्यक्ति इन सबसे परे हो जाएगा, इनको अपने से अलग देखेगा। समझ लेना मेरे शब्दों को, ये सभी चीजें, वासनाएँ, आकांक्षाएँ, कल्पनाएँ, स्मृतियाँ, संस्कार, इन सबको अपने से अलग देखेगा, वो ही मुक्त है। दूसरा कोई व्यक्ति मुक्त नहीं है। मुक्ति की अजीब गरीब परिभाषा इसने दी। अष्टावक्र की समझ में, दर्शन में मुक्ति का यही अर्थ होता है। जो धारणाओं से, योजनाओं से, आकांक्षाओं से, इच्छाओं से, स्मृतियों से, संस्कारों से अलग है। सभी कर्मों को होता हुआ देखता हुआ साक्षी जो है वह मुक्त है। जो जान लेता है कि कर्म हो रहे हैं, प्रकृति के गुण गुणों में वर्त रहे हैं, तीनों गुण एक दूसरे में चक्कर की तरह चल रहे हैं, कर्म हो रहे हैं, और मैं मात्र साक्षी हूं, मैं मात्र दृष्टा हूँ, मैं होते हुए कर्मों को देख रहा हूँ, बस वह मुक्त है। और तुम्हारी मुक्तियाँ ये तो किताबों में लिखी हुई बकवास है, इनको मानते रहो अगर मानना चाहते हो, कोई तुमसे नहीं कहता कि इन्हें छोड़ो। हाँ, अगर मुक्त होना है तो इन्हें छोड़ना पड़ेगा। तुम्हारी थोपनाओं के आधार पे प्रकृति तुम्हें मुक्त नहीं करेगी। तुम्हारी योजनाएँ, तुम्हारी धारणाएँ, तुम्हारी थोपनाएँ, उनके हिसाब से प्रकृति कतई नहीं चलती, न चलेगी। तुम्हें प्रकृति के अनुरूप चलना पड़ेगा, तभी तुम मुक्त हो पाओगे। धन्यवाद।